दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को मुंबई वर्सिस गुजरात के बीच खेले जाने वाले मैच नमबर 57 की एक सटीक भविश्यवानी देने वाले हैं आप सभी को बता दें कि हमारे पिछले सभी मैचों की भविश्यवानी बिल्कुल सही जा रही है और 8 मैचों की भविश्यवानी सही होते होते गलत हो गई अगर आप भी मुंबई और गुजरात को एक महान IPL टीम मानते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा इंडियन प्रीमेर लीग 2023 के 57 वे मैच में मुंबई इंडियन्स का सामना गुजरात टाइटन से होगा ये मैच 12 माई को शाम साड़े साथ बजे से मुंबई के वान खेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियन्स फिलाल 12 अंकों के साथ अंक तालिका में 30 नंबर पर है मुंबई डे अपने पिछले मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को हराया था महीं दूसरी ओर गुजरात टाइटन संक तालिका पर सब से उपर है आगामी मुकाबले में दोनों टीमेंट टोनमेंट में अपनी सिती सुधाने के लिए जीत हासिल करना चाहेंगी दोस्तों अगर आप लोगों को मैच पेडिक्शन, टॉस, रिपोर्ट या फिर सेशन खेलना है तो रोकी भाई के साथ जरूर से जुड़ना इनका 95% से ज़्यादा एकुरेट काम रहता है और बहुत ही सही रिपोर्ट आपको देंगे इनका WhatsApp नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा इनका टेलिग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जहां से आप एक अच्छी टीम बना कर प्रॉफिट कमा सकते हैं तो इनसे आप बात कीजिए और फुल प्रॉफिट कमाईए आईए जानते हैं कैसी होगी वानखेडे स्टेडियम के पिच मुंबई के वानखेडी स्टेडियम के पिच पर बल्ले बाजों को खूब फायदा मिलता है यानि ये पिच बल्ले बाजी के लिए अच्छी है पिच पर उचाल मिलता है और गिंद बल्ले पर अच्छी तरह से आती है अगर बल्ले बाज एक बार सैट हो जाए तो इसका खूब फायदा मिलेगा अलगि बल्ले बाजों के स्पिनर से बचका रहना होगा पिछ पर स्पिन गिंद बाजों की एहम भूमिका होगी इस पिछ पर पहली पारी का स्कोर 170 से 190 तक होता है ऐसे में कप्तान टॉस जीत कर पहले गिंद बाजी करना चाहेंगे वांखेडे स्टीडियम के इस मैदान पर अभी तक IPL के 107 मकाबले खेले गए जिसमें पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम ने 49 मकाबले जीते है महीं लक्ष का पीछा करते हुए टीम ने 58 मैचों में जीत दर्ज की है IPL में अब तक मुंबई और गुजरात के बीच केवल दो मैच के ले गए जिसमें एक मैच मुंबई इंडियन्स ने जीता है महीं एक अन्य मैच को गुजरात टाइटन्स ने जीता है मुंबई और गुजरात के बीच मैच मुंबई इंडियन्स के घरेलू मैदान बानखेडी क्रिकेट स्टेडियम में खिला जाएगा जहां मुंबई इंडियन्स का रिकॉर्ड बेहद ही शांदा रहा है आईपियल 2023 में मुंबई टीम का अपने घरेलू मैदान में प्रदर्शन अच्छा रहा है जिसके चलते ही ये कहना गलत नहीं होगा कि मुंबई वर्सिस गुजरात का मैच मुंबई ही जीतेगा दोस्तों क्या है आपकी राय आपके हिसाब से आज का मैच कौन जीतेगा हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और इस तरह के आईपियल अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा थैंक्स फर वाचिंग